किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल अपने आखिरी समय पर चल रही है। सोयाबीन में फलियां आ चुकी है और दाना भराव शुरू हो चुका है। किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल के लिए एक शानदार स्प्रे का कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं, जिसमें आपको एक कीटनाशक के साथ एक फंगीसाइड का प्रयोग करना है और एनपीके और बोरोन के कॉम्बिनेशन का प्रयोग भी करना है, जिससे सोयाबीन में सभी प्रकार की इल्लियाँ कंट्रोल हो जाएगी, फंगस भी नहीं लगेगी। साथ ही सोयाबीन की फलियों में दाना भराव अच्छे से होगा, फलियों में ज़्यादा से ज़्यादा दाने बनेंगे, जिससे सोयाबीन का उत्पादन अधिक निकलेगा। इस स्प्रे को करने के बाद सोयाबीन के उत्पादन में 20 से 30 प्रतिशत की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। किसान भाई, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अन्य किसान दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल में फलियां बनते समय आपको एक बढ़िया सा कीटनाशक प्रयोग करना है, क्योंकि सोयाबीन की फसल में सेमुलों पर फ्रूट बोरर, सुंडियाँ, इल्लियाँ, रिंग कटर इत्यादि का अटैक फलियां बनते समय काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। फलियां बनते समय इल्लियाँ पौधे के तने के अंदर चली जाती है, जिससे किसानों को आसानी से इल्लियाँ नज़र भी नहीं आती है, लेकिन फसल में लगातार फलियों को काटती रहती है, फलियों के अंदर जाकर दानों को ख़राब कर देती है। इसलिए किसानों को इस समय पर बढ़िया सा कीटनाशक प्रयोग करना चाहिए। कीटनाशक के रूप में किसान भाई सबसे कम खर्च में इमामेक्टिन बेंजोइट एक दशमलव नौ प्रतिशत ई सी यानी कि लिक्विड इमामेक्टिन बेंजोइट का प्रयोग भी कर सकते हैं एक सौ सत्तर एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। इसके अलावा किसान भाई एफ एम सी के कोराजन का प्रयोग कर सकते हैं साठ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। बायर कंपनी के फेम का प्रयोग कर सकते हैं पचास से साठ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। सिजेंटा के एम्प्लीगो का प्रयोग कर सकते हैं अस्सी से सौ एम एल के हिसाब से। इसके अलावा किसान भाइयों, आप अगर कम खर्च में सोयाबीन में इल्लियों को कंट्रोल करना चाहते हैं तो बायर कंपनी के सोलोमोन का 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं या सिजेंटा की अलिका का 80 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप प्रयोग कर सकते हैं। इनमें से किसी भी कीटनाशक का प्रयोग आपने पहले कर लिया है तो दोबारा उसका प्रयोग ना करें, आप अलग-अलग कॉम्बिनेशन का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करें फंगीसाइड के बारे में तो किसान भाइयों, फलियां बनते समय पौधे में फंगस का अटैक दिखाई देता है, जिससे दाना भराव अच्छे से नहीं होता है, दाने की साइज छोटी रह जाती है, फलियां खाली रह जाती है, जिससे उत्पादन में काफ़ी गिरावट आती है। किसान भाइयों, बढ़िया से फंगीसाइड का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके रूप में बीएसएफ के प्राइक्सर फंगीसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं और सोयाबीन की फसल में सभी प्रकार की फंगस को आप आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। बीएसएफ के प्राइक्सर फंगीसाइड के रिजल्ट सोयाबीन में काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। 120 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप प्रयोग कर सकते हैं।
वहीं एनपीके खादों के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, फलियां बनते समय पौधे को पोटास की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, इसलिए किसान भाई एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग करें, जिसमें पोटास मिल जाता है पचास प्रतिशत। साथ ही इसमें कुछ सल्फर की मात्रा पाई जाती है, जिससे सोयाबीन के दानों में तेल की मात्रा बढ़ती है, दाना मोटा, वजनदार, चमकदार बनता है। इसी के साथ आप बोरोन का प्रयोग कर सकते हैं, बीस प्रतिशत जो आता है। बोरोन एक सूक्ष्म पोषक तत्व है जो सोयाबीन के दानों में तेल की मात्रा बढ़ाता है, दानों को चमकदार और वजनदार बनाता है। दो सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बोरोन का प्रयोग करना है। किसान भाइयों, आप अगर ये कॉम्बिनेशन अपना रहे हैं तो सभी चीज़ों का गोल अलग-अलग तैयार करें और आपस में एक साथ ना मिलाएं। थोड़ा गोल आप मिलाकर देख सकते हैं, अगर गोल नहीं फटता है तो बाद में आप स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, 200 लीटर पानी में एक एकड़ में आपको इनका प्रयोग करना है, जिससे सोयाबीन में न तो इल्लियाँ लगती है, न ही फंगस का अटैक होता है और पौधे की फलियों में दाना भराव अच्छे से होता है, दाने की साइज बढ़ती है, दाने में तेल की मात्रा अधिक निकलती है, जिससे पैदावार अच्छी होती है, किसानों को मुनाफा बढ़िया देखने को मिलता है। किसान भाइयों, अगर आप भी सोयाबीन की खेती करते हैं तो ये कॉम्बिनेशन अपना सकते हैं। वीडियो को अन्य किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।